क्या मरा हुआ आदमी जिंदा हो सकता है? कभी नहीं। परंतु ये भी परम सत्य है कि गुरु की दया की कोई सीमा नहीं है। गुरु हम पर सिर्फ दया करते हैं, उसकी दया का कोई अंत नहीं है। लास्ट साखी में भी मैंने गुरु की दया का जिक्र किया था कि किस तरह गुरु एक जोड़े के ऊपर दया मेहर करता है। ऐसे ही ये साखी है, ये साखी प्रेजेंट बाबाजी की हैं। ये बात बारह पंद्रह साल पुरानी है। मोहाली बाबाजी का satsang था और बाबाजी की दया से हमने भी वो satsang सुना। satsang पंडाल में satsang से कुछ दस मिनट पहले एक अलोसमंत होती है कि पार्किंग में एक गाड़ी खड़ी है जो अंदर से लोक है। उसका नंबर भी बोला गया और बोला गया कि उसमें कोई अपना बच्चा गाड़ी में भूल गया है जो रो रहा है और गाड़ी लोक है, आप जल्दी से जल्दी गाड़ी के पास पहुंचे। ये अलोसमेंट दो तीन बार हुई। ये सुनकर थोड़ा अजीब लगा और हम थोड़ा हंसे भी कि कैसे लोग हैं, अपना बच्चा कौन गाड़ी में भूल जाता है। दुनिया में ऐसे लोगों भी हैं कि बच्चे को गाड़ी में लोक करके satsang में आ गए। चलो satsang समाप्त हुआ, हम घर आ गए। कुछ दिन बाद सेवादारों से पता चला कि जो उस दिन satsang से पहले जो अलॉसमेंट हुई उसके पीछे क्या कहानी थी। हुआ ऐसा था कि एक सत्संगी परिवार था, बाबाजी के भाने में रहता था। मोहाली अपने बच्चे के इलाज के लिए आया था। बच्चा किसी करण पूरा हो गया। जिस दिन पूरा हुआ वे वापिस घर जा रहे थे। उसी दिन बाबाजी का satsang था। घर वालों ने सोचा कि जो होना था वो हो गया, आज बाबाजी का satsang है तो satsang चले जाते हैं। तो वो अपने बच्चे को लेकर मोहाली satsang घर में आ गए और गाड़ी पार्किंग में लगा दी और सोचा कि बच्चे को यही छोड़ देते हैं, इसमें अब कौन सा कुछ है। तो वे बच्चे को ऐसे ही कपड़े से ढककर और गाड़ी लोक करके satsang में चले गए। कुछ समय बाद वो बच्चा गाड़ी में रोने लगा गया। कुछ समय बाद वो बच्चा गाड़ी में रोने लग गया और सेवादारों ने देखा एक बच्चा गाड़ी में रो रहा है। कोशिश की गाड़ी खोलने की, गाड़ी अंदर से लोक थी। फिर सेवादारों ने अलॉसमेंट करवाई और उसके घर वालों से पूछा कि आपको इतना भी क्या था कि बच्चे को ही भूल गए। फिर उन्होंने सारी बात सेवादारों को बताई, ये तो पूरा हो चुका था, इसीलिए हम गाड़ी में ही छोड़ गए थे। अपने बच्चे को देख उस परिवार की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। बाबाजी कभी किसी को निराश नहीं करते, वो सबकी लाज जरूर रखते हैं। तभी तो कहते हैं कि उसके दया की कोई सीमा ही नहीं, वो किसे क्या दे दे क्या पता। संत कभी जादू या चमत्कार नहीं करते।
वो सिर्फ जीवों पर अपनी दया मेहर और अपने जीवों की लाज जरूर रखते हैं। संतों की तो मौजी होते हैं और जो कुछ देते हैं मौज में देते हैं, पर देते उसे है जिसे उन पर आठुट भरोसा करता है, विश्वास करता है। संत सिर्फ अपनी दया करते हैं। बाबा जी तो रब है। ये वो लोग भी कहते हैं जो सत्संगी भी नहीं हैं। सबको पता है, पर इसका प्रमाण हम में से तो कोई नहीं दे सकता। जिसके पास प्रमाण है वो उनकी दया में इतना मस्त है कि मुंह ही नहीं खोलते। खोले भी क्यों, जिसे रब मिल गया वो गली गली शोर थोड़ा मचाते हैं। वो तो बस यार की रजा में रजी रहते हैं। radha soami ji.